क्यूंकि दिखें, मसी समाज में दो समूधाय के लोग हैं, कैथलिक और प्रोस्टेन, मगर प्रोस्टेन को लोग मार्खिल लूथर से उसका समयकाल समझते हैं, कि मार्खिल लूथर से प्रोस्टेन जो है, वो इस्टाड हुए जी नहीं, बिल्कुल गलत बात है प्रवियेशु मसी के मदुना में आप सबको जै मसी की प्रवो आप सबको बताई से आशिदे आमीन हम बात कर रहे हैं परकाशिद वाकिय की पुस्तक के विशे में परकाशिद वाकिय के इस संक्ला में आप सभी का सौगत है प्रकाशित वाक्य के साथ खंडों में से हम दूसरे खंड की बात कर रहे हैं साथ कलीसियाओं के नाम बत प्रकाशित वाक्य के पुस्तक के बारे में जिस कलीसिया के बारे में हम पढ़ रहे हैं वो है थुआतिर्या की कलीसिया के प्रथम भाग है पिछले संदेश में हमने पिरगुमन की कलीसिया के बारे में सीखा था, हमने सीखा था श्वेद पत्थर और उस पत्थर पर लिखे नाम के विशे में, जिसे पाने वाले के सिवाए और कोई नहीं जानता, आज हम थुआ थीरा के प्रत्थम पॉइंट के बारे में सीखेंगे और आप पढ़ सकते हैं प्रकाशित वाक के दो अध्याय उसका 18 से 29 पत तक सबसे पहले हम थुआ थिरा की कलीसिया के बारे में उसका थोड़ा सा परीचे जान लेते हैं कि उसका परीचे क्या है थुआ थिरा जो है लिडुवा का एक शहर है पिरगुमन और सर्दीव के बीच की सड़क पर जो है लाइकस नदी पर है जो हारमस की जो एक साहक नदी के लाई जाती है ये 301 और 281 इसापूर्ब के बीच जो है सेल्कुएस जो प्रिथम रहा है उसके द्वारा जो है ये थुआ थिरा शहर जो था वो इस्थापित किया गया था लेकिन ये शहर जो था ये बात में जो है इसको मिलिटरी का एरिया जो है ये उसके रूप में जो है बसाया गया इसको इस शहर के अंदर जो था वेपार का जो उद्धोग और वेपार और उद्धोग का जो काम होता था ये बड़ा महत्पूर्ण था और ये वेपार और उद्धोग जो भी हुआ करते थे उनका केंदर बिंदू था और ये उसी के द्वारा जो है ये जादा कर जो है फेमस हुआ है और इसमें बहुत सी जो चीजे हैं परमेश्वा का वजन बताता है कि बहुत सी चीजे तो जो थी बड़ी महत्पूर्ण थी आखिरकार ये एक अधूनिक शहर जो था प्राचीन थुआतीरा जो था एक इस्थल पर बनाया गया है बहुत सी ऐसी चीजे हैं जो देखन है इसका जो अर्थ दिया गया है थुआतीरा का जो अर्थ है श्रम का स्वाध परिश्रम का स्वाध या पशता का बलिदान इसका जो अर्थ है थुआतीरा की कलीसिया का जो समय काल रहा है पांसो अर्थिस एडी से लेकर 1563 एडी तक का इसका जो है समय काल जो वो रहा है अ अब मैं थुआतिरा के दूट की बात करूँगा, देखिए, अब हम दूट की जब हम बात करते हैं, जैसे मैंने कहा, अभी थुआतिरा के 538 AD से लेकर 1563 तक जो था, इसका समय काल रहा है, तो इतने समय काल में बहुत से ऐसे दूट रहे, बहुत से ऐसे दूटों के बारे में जो है, वो जानकारी, परन्तु प्रभू जिस दूट से बात कर रहा है, या प्रभू की और से जो दूट निफ्ट क्या गया है, इसका जो वर्नन है, ना तो बाईबल में मिलता है, और ना इतियास में मिलता है, परन्तु मैं आपको एक चीज ज़रूर बता दूँगा, जि इस्थापित हुई थी, उनकी वारे में मैं आपको थोड़ा सा डिटेल बताना चाहूँगा, यहां पहला जो है, 538 AD में रोमन कैतलिक चर्च का जो था, वो उदे हुआ है, 1517 में मार्टिल लूथर, जो थे, ये पहले कैतलिक चर्च के प्रीस्ट थे, उसके बाद ये कैतल मार्टिन लूथर को जो है हम क्या बोलते हैं सुधारक प्रचारक बोलते हैं इन्होंने बहुत सा सुधारकार करा बहुत सी चीजे इन्होंने Catholic Church के जो Chronicle Church है Catholic का वहाँ पर जो है इन्होंने 95 सिध्धांतों को लगाया जो बाइबुल के अधार परते और भी बहुत सी चीजे उन्होंने जो है बताई है बहुत सी जो है सुधार करा है जिसको प्रोस्टेन की जो इस्थापना हुई है बहुत से लोग जो है प्रोस्टेन काल जो है मार्टिल लूथर से समस्ते हैं परंतु मैं इस बात पर एग्री कि नहीं करता। क्योंकि दिखे दो समुदाएं के लोग है। Catholic और Prostatenelle, मगर प्रोस्टेन को लोग मार्टिन लूथर से जो है उसका समयकाल समझता है कि मार्टिन लूथर से प्रोस्टेन जो है वो अस्टरड वो जी नहीं, बिल्कुल गलत बात है। वहां से नहीं हुए बलकि ये फॉंतिस से इनका जो मेल था कुछ ना कुछ कैटलिक समा से मिलता जोलता था परंतु तब भी इन्होंने बहुत सी बातों को नजर अंदाज करके और बहुत सी बातों को इन्होंने अपनाया था जो आट सो या एक हजार पंदरा एडी में जो थे फॉंतिस रहें क्योंकि मार्टिल लूथर जो है जब हम कहते ना कि एक बात ध्यान देजेगा थुआ थीरा की कलिसा का समयकाल कहां से शुरू हो रहा है जब पांसो अर्तिस एडी से शुरू हो रहा है और इसका समयकाल कब तक रहता है ये मार्टिल लूथर जो है 1517 में आया है तो उतने टाइम पीरेड में फिर उसका सुधारकार कहां से शुरू हुआ तो ये बहुत सी चीजे हैं जिने हमें जानना है जिने हमें समझना है जो हमारे लिए बहुत ही जरूरी है दूसरी चीज हमने पिछले संदेशों में भी एक मतलब वो अपने धरम का प्रचार कर सकते थै आरादना कर सकते थै येशु मसीआ को मान सकते ते ये शुमसी का नाम ले सकते थै ये स्वतनतरता जो थी वो उने है मिल चुकी थी तो वो सतंतरता जो थी जब उन्होंने वो प्राप्त कर ली थी तो उसके बाद जो है जब 538 में कैत्रिक कलीसिया होई और ये अलग हुए प्रोस्टेंट अलग हुई है तो और भी बदलाव जो है वो उनके अंदर आता चला गया तो ये दूतु की बात है मगर यहाँ पर एक चीज हम और देंगे कि उस दूत के समक्स मसी का जो विवरन है इसका मैं 18 पत पढ़ना चाहूंगा परकाशिद वाद के 2 का 18 थुआ तीरा की कलीसिया के दूत को ये लेग परमेश्चा का पुत्र जिसकी आंके आग की जौला के समान और जिसके पाउं उत् बहुत आपको मिल जाएगी और आप बहुत अच्छे से इन चीजों को समझेंगे आग की जौला के समान मतलब आग शुदिता का प्रतिक है ठीक है पवित्रता का और शुदिता का प्रतिक है तुआतीरा के कामों के कारण क्या है वो क्रोधित है क्योंकि उनके अंदर खंबेते याकीन और ब्वास आपने उस समय सुना होगा पिछले संदेशों में याकीन वो इस्तिर रखे ब्वास उसी में बल है तो परमेश्वा का वचन जो है इन सारी चीजों का वरण जो है वो बताता है कि येशु मसी का एक अलग परिच्छा है और येशु मसी का परि परिदा की कलीसिया के बारे में कि उसका ये रूप क्या देखे सातों कलीसियाओं को पढ़ेंगे सातों कलीसियाओं में प्रभू येशु मसी के अलग अलग रूपों का वर्णन जो है वो दिया गया है जिसको हमें समझना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिसकी आवाशिस दे, आमें.